जय हिंद दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के यहाँ पर कमेंट आ रहे थे कि भाई कॉलेज सप्लीमेंट्री एग्जाम कब होते हैं, ठीक है। जिसको भी A T K T I video को आपको अंत तक देखना है और साथ में जिस जिस भी दोस्त को या सप्लीमेंट्री आई है उसे शेयर ज़रूर करना है। और रिजल्ट आने के बाद जो है सप्लीमेंट्री के पेपर कब होते हैं, यही टॉपिक पर इस वीडियो पर बात करने वाले हैं। क्या आगे एडमिशन होगा या नहीं होगा ये भी आपको बताने वाले हैं। ऑल यूनिवर्सिटी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप B A, B S C, B com, B B A first year, second year, third year या पार्ट फर्स्ट सेकंड, आप किसी में भी हो, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है कि सप्लीमेंट्री ए टी के टी के एग्ज़ाम आखिर होते कब हैं। चाहे आप जो है raja Shankar Shah university से हो या कानपुर यूनिवर्सिटी से हो, मगध यूनिवर्सिटी से हो, रानी दुर्गावती या कोई भी यूनिवर्सिटी हो इंडिया के, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब आपको करना है, क्योंकि यहाँ पर ऐसी वीडियो मैं अपलोड करता हूँ। आप जो है ऑल टॉपिक में आपको वीडियो मिल जाएगी, B A, B S C, B com college से संबंधित ऑल टॉपिक में आपको हमारे चैनल में वीडियो मिल जाएगी। सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ऑल में प्रेस कर लेना है ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आप तक की वीडियो पहुँच जाए। साथ में Teligram ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ज्वाइन आप कर सकते हैं। Mobile study point Telegram group है, कॉन्टैक्ट नंबर भी है। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले कि रिजल्ट आने के बाद जो है सप्लीमेंट्री के पेपर आखिर कब होते हैं। तो देखो, अधिकतर यहाँ पर ज़्यादातर यूनिवर्सिटी या ऑल यूनिवर्सिटी की यहाँ पर बात करें तो एग्ज़ाम जैसे कि बात करें, अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं और फर्स्ट ईयर में आपका रिजल्ट आया है, रिजल्ट में आपको जो है सप्लीमेंट्री मिला है, आपको कितने विषय में मिला हो लेकिन सप्लीमेंट्री आई है, तो इसका पेपर कब होगा इसकी बात करें तो, तो सप्लीमेंट्री का पेपर आपके जो है यहाँ पर एक साल बाद जो नए एडमिशन होंगे उनके फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम के साथ ही जो है आपके सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम यहाँ पर कराए जाएंगे। आपको समझ में आया होगा। फिर मैं फिर से बता देता हूँ, जैसे कि आप मान लो सेकेंड ईयर में चले गए हैं, सेकेंड ईयर में गए हैं और सप्लीमेंट्री आ गई है आपको, तो आपको जो है अब यहाँ पर जो है क्या करना है, यहाँ पर मैं क्या लिख दिया, सेकेंड ईयर में गए हैं आप और आपको आ गई सप्ली, तो आपके एग्ज़ाम कब होंगे, आप थर्ड ईयर में चले जाएंगे, ठीक है, थर्ड ईयर में जाएंगे, आपको एडमिशन यहाँ पर तो मिल ही जाएगा, ठीक है, एडमिशन यहाँ पर आपको दे दिया जाएगा, आप जो है परीक्षा में बैठ सकते हैं। अब यहाँ पर आती सेकंड ईयर में आपको सप्लीमेंट्री आई है, थर्ड ईयर में भी एडमिशन आपको मिल जाएगा। काफ़ी सारे लोगों के ये भी प्रश्न आते हैं कि भाई सेकंड ईयर या फर्स्ट ईयर में सप्लीमेंट्री आई है तो आगे क्लास में जो है एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो आपको जो है टेंशन नहीं लेना, सप्लीमेंट्री आती है तो आपको आगे क्लास में एडमिशन दे दिया जाता है। अब सेकेंड ईयर के पेपर की यहाँ पर बात करें तो पेपर कब होते हैं, अब हम बात करते हैं पेपर के बारे में।
पेपर होंगे आपके, सप्लीमेंट्री आ गई है तो आप थर्ड ईयर में जाएंगे तो सेकेंड ईयर में जो नए एडमिशन रहेंगे, मान लो अब आपको जो है 2022 में सप्लीमेंट्री आई है और आप जो है 2022 में फर्स्ट ईयर में थे, ठीक है, मान लो फर्स्ट ईयर में थे, अब आप सेकेंड ईयर में आ जाएंगे, सेकेंड ईयर में आ जाएंगे, एडमिशन आपको मिल जाएगा। अब फर्स्ट ईयर में जो सप्लीमेंट्री आया था उसका पेपर 2023, ठीक है, 2023 में जो फर्स्ट ईयर में एग्ज़ाम होंगे, ठीक है, ऑल स्टूडेंट के जो एग्ज़ाम होंगे उन्हीं के साथ में जो है आपके एग्ज़ाम कराया जाएगा। अब सेकेंड ईयर में मान लो जिसको सप्लीमेंट्री आई है तो इनके एग्ज़ाम जो आने वाले साल में सेकेंड ईयर में जो नए एडमिशन होंगे उन्हीं के साथ जो एग्ज़ाम होंगे, ठीक है, उसी के साथ जो है सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम करा दिए जाते हैं। ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में यही होता है कि सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम जो है एक साल बाद ही आपके यहाँ पर कराए जाते हैं, ठीक है, सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम एक साल बाद होते हैं, आपको आगे क्लास में एडमिशन मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर बात करें सप्लीमेंट्री अगर आपको आई है, सप्लीमेंट्री अगर आपको लास्ट ईयर में आई है, मतलब जो है थर्ड ईयर में आई है, और मान लो आप बीएससी कर रहे थे, बीएससी कर रहे थे, ठीक है, और अगर आप एमएससी करना चाहते हैं या एमए करना चाहते हैं तो इस स्थिति में आपको जो है आगे एडमिशन नहीं मिलेगा। अगर आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं और थर्ड ईयर पे हैं, और थर्ड ईयर पे मतलब लास्ट ईयर पे हैं, और आगे के जो है पीजी कोर्स, ठीक है, पीजी कोर्स मतलब जो है एमए एमएससी, ठीक है, एमए एमएससी वगैरह आप करना चाहते हैं तो इस स्थिति में जो है आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा। लेकिन अगर आप जो है मान लो फर्स्ट ईयर में हैं और सप्लीमेंट्री आ जाती है तो सेकेंड ईयर में आराम से आपको यहाँ पर जो है एडमिशन दे दिया जाता है कॉलेज के तरफ से। अब यहाँ पर कई यूनिवर्सिटी, यहाँ पर कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं कि वो जो है यहाँ पर एग्ज़ाम पहले ही ले लेती है, लेकिन वो गिनी चुनी यूनिवर्सिटी है। लेकिन ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में यहाँ पर बात करें हम तो सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम जो है वन ईयर लेट ही यहाँ पर कराया जाता है, ठीक है। यहाँ पर ज़्यादातर यूनिवर्सिटी के यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, लेकिन आप जो है एक बार अपने कॉलेज से, ठीक है, कॉलेज से भी यहाँ पर जो है क्लियर कर लीजिएगा। मेरे ही भरोसे यहाँ पर आपको नहीं रहना है, वही कॉलेज भी कभी-कभी चले जाना है और आपको एक बार पता कर लेना है टीचरों से, अपने टीचरों से कि भाई यूनिवर्सिटी में जाके कि हमारे एग्ज़ाम कब होंगे सप्लीमेंट्री के। क्या है, यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से भी कभी-कभी एग्ज़ाम करा लेता है, जैसे उसके पास अगर खाली समय रहता है या मतलब जो है उस समय अगर बिज़ी नहीं रहते तो सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम आपके जल्दी से जल्दी करा देते हैं। मतलब एक दो महीने, मतलब आपका रिजल्ट आया तो एक दो महीने के बाद आपका जो है सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम हो जाता है, अन्यथा नहीं होगा तो आप समझ जाइएगा कि एक साल बाद होगा, ठीक है। तो कॉलेज से एक बार क्लियर कर दीजिएगा। लेकिन यहाँ पर मैं जितनी भी यूनिवर्सिटी यहाँ पर ज़्यादातर देखा हूँ उनके पेपर यहाँ पर जो है लेट ही होते हैं, मतलब एक साल बाद होते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो है अगर देखो सप्लीमेंट्री के एग्ज़ाम भी यहाँ पर जो है अलग से लेने लगेगा। तो यूनिवर्सिटी को जो है काफ़ी सारा यहाँ पर काम हो जाएगा और बोझ टाइप का मतलब बहुत सारा काम हो जाएगा, ठीक है। चूँकि यूनिवर्सिटी के पास ऑलरेडी बहुत सारे काम वैसे ही रहते हैं और बहुत सारे बच्चे यहाँ पर यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, तो वही यहाँ अलग-अलग एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं हो पाता, इसलिए जो है वन ईयर बाद ही यहाँ पर जो है एग्ज़ाम कराते हैं। बाकी मैं आपको सलाह ये दे रहा हूँ कि आप अपने टीचरों से यहाँ पर एक बार ज़रूर बात कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि यहाँ पर जो है आपका एग्ज़ाम यहाँ पर चुक ना पाए। और सभी दोस्तों को यहाँ पर शेयर कर देना है। बहुत सारे लोगों को यहाँ पर कमेंट आ रहा था, इसलिए मुझे जो है यहाँ पर इमीडिएटली वीडियो बनाना पड़ा। जैसा अभी कानपुर, ठीक है, कानपुर यूनिवर्सिटी में यहाँ पर रिजल्ट वगैरह आया है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, व्हाट्सअप नंबर वगैरह भी है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, Teligram ग्रुप कॉन्टैक्ट किया, काफ़ी अच्छी बात है, मैंने दे रखा है, तो उन्होंने कॉन्टैक्ट वगैरह किया तो मैं उन्हें बताया, ठीक है। तो एक बार अपने कॉलेज से भी क्लियर कर लेना, बाकी वन ईयर बाद तो जो है आपके यहाँ पर एग्ज़ाम होते हैं, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है और तैयारी अच्छे से स्टार्ट करना है। अगर आप जो है फाइनल ईयर पे हैं तो उनका सिर्फ यहाँ पर आगे क्लास में एडमिशन नहीं होगा, बाकी फर्स्ट ईयर में सेकेंड ईयर में हो जाएगा, सेकेंड ईयर में सप्लीमेंट्री आई है, थर्ड ईयर में आसानी से आपका जो है एडमिशन हो जाएगा, एग्ज़ाम भी आप दे सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। और एक बात और यहाँ पर बता दूँ कि काफ़ी सारे लोगों का प्रश्न आता है कि भाई अगर आप यहाँ पर साइंस है, जैसा आपका मतलब जो है बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, बीएससी है, तो आपको जो है प्रैक्टिकल है, तो प्रैक्टिकल वगैरह भी देना पड़ेगा क्या? मान लो आपको जो है प्रैक्टिकल में अगर सप्लीमेंट्री आती है तो प्रैक्टिकल आपको जो है देना पड़ेगा सप्लीमेंट्री में, या अन्यथा नहीं आती तो आपको जो है ओनली यहाँ पर जो है प्रैक्टिकल नहीं देना होगा, आपको सिर्फ पेपर ही देना पड़ेगा। प्रैक्टिकल में सप्लीमेंट्री आती तो प्रैक्टिकल देना पड़ेगा, और क्योंकि प्रैक्टिकल में भी जो है सप्लीमेंट्री यहाँ पर दिया जाता है, तो प्रैक्टिकल में अगर आती है तो प्रैक्टिकल देना होगा, और बाकी कोई विषय में आती है तो आपको जो है उसका पेपर देना होगा सप्लीमेंट्री का, बस। तो एक बार कॉलेज से क्लियर कर लीजिएगा, बाकी एक साल बाद ही आपके यहाँ पर एग्ज़ाम होते हैं। और आज की इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं अगली वीडियो पर। उससे पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि हमें भी ज़्यादा, हमें भी बहुत ज़्यादा जो है मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, कई सारे वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद जो है फाइनल रिजल्ट तैयार होता है। और जो भी प्रश्न है नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और किस यूनिवर्सिटी से हैं आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो पर। Thanks for watching, bye.